नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। डिस्कस, जनरली हम ये शब्द बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इनफैक्ट हम अपनी लाइफ में बहुत चीज़ें डिस्कस करते हैं, अपने परिवार वालों से, घर वालों से, सड़क चलते लोगों से, मेट्रो में बहुत सारे लोगों से चीज़ें डिस्कस करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये जो कीवर्ड है डिस्कस, ये सबसे ज़्यादा बार मेंस 2023 और 24 में पूछा जाने वाला कीवर्ड है in across the G S 1 2 3 4 subjects. And apart from that एक और चीज़ होती है इवैल्यूएट। तो ऐसे कुछ कीवर्ड्स हैं जिसके बारे में मैं आपसे कुछ विचार जो है शेयर करना चाहता हूं, प्लीज़ एक बार देख लीजिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम डिस्कस करेंगे डायरेक्टिव वर्ड्स के बारे में। जब आप मेंस के questions देखते हो तो बहुत सारे डायरेक्टिव वर्ड्स आपसे पूछे जाते हैं। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि it is very important to understand the keywords of the question. Keywords में से एक कीवर्ड होता है डायरेक्टिव। डायरेक्टिव आपको बताता है कि आपके आंसर लिखने की अप्रोच क्या होनी चाहिए। लेकिन एक बहुत ही अनपॉपुलर ओपिनियन मैं आपके सामने रखने वाला हूं, और ओपिनियन ये थोड़ा सा एविडेंस बेस्ड भी है, लेकिन थोड़ा बहुत मेरा इसमें भी uh, अपना बायस छिपा हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि कीवर्ड्स में डायरेक्टिव के ऊपर एक्सेसिव फोकस देना टाइम का वेस्टेज है, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आपके पास 150 से 250 शब्दों का कंटेंट है, आप क्वेश्चन की रेलेवेंस के हिसाब से आंसर करते हो तो बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है कि आप उस कीवर्ड के हिसाब से आंसर दे रहे हो या नहीं। But there are some questions जिसमें कीवर्ड ही डिसाइड करता है कि आपने आंसर को अप्रोच कैसे करना है। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग ये है कि हर क्वेश्चन का कॉन्टेक्स्ट वो क्वेश्चन खुद सेट करता है, जिसकी मैं एंड में, एंड ऑफ द लेक्चर तक आते आते एग्जाम्पल भी दूंगा। सबसे पहले मैं मोस्ट पॉपुलर डायरेक्टिव वर्ड्स के बारे में एक रिसर्च करके आया हूं 2023 और 2024 के मेंस के पेपर से, और मैंने ये ढूंढ निकाला है कि GS 1 2 3 4 except the 6 case studies, उन 6 केस स्टडीज को थोड़ा सेपरेट रख लेते हैं। उसके अलावा मान लीजिए ये 1000 मार्क्स का पेपर है, तो 1000 मार्क्स में से आप केस स्टडीज के 120 मार्क्स हटा दो, तो 880 मार्क्स का जो पेपर है ना, उसमें ये directives इस्तेमाल हुए हैं 2023 में और 2024 में। ठीक है, अब इक्का दुक्का या एक दो इनसे कुछ अलग भी हो सकते हैं, लेकिन मोस्ट यूज्ड डायरेक्टिव वर्ड्स यही हैं। सबसे ज्यादा यूज होने वाला है discuss. Most of the number of questions में आपको डिस्कस करने के लिए बोला जाता है, फिर सम ऑफ द questions में आपको कमेंट करने के लिए बोला जाता है। ठीक है, कुछ questions में आपको एक्सप्लेन, एल्यूसिडेट या एलैबोरेट करने के लिए बोला जाता है। तो मैक्सिमम जो मेजॉरिटी है, मेजॉरिटी है वो यही तीन है, डिस्कस करना, कमेंट करना, एक्सप्लेन या एलैबोरेट करना। इसके अलावा there are other keywords, evaluate करो, ठीक है, इसके आगे जब क्रिटिकली लग जाए तो डिफरेंट थोड़ा सा हो जाता है। फिर कहता है एनालाइज करो, है ना, फिर कहता है असेस करो, फिर कहता है एक्सप्लेन कर, एक्सप्लेन तो चलो कर दिया, एग्जामिन करो, है ना। So some of these words are there which can be very very confusing if you think too much about them. The point is that you need to understand कि इनको कॉन्टेक्चुअली कैसे समझना है, है ना। समझने के बाद इनको आंसर के अंदर किस तरीके से आप अप्रोच को चेंज करोगे या नहीं करोगे ये देखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिक्शनरी मीनिंग से ही जाएंगे, ठीक है, डिक्शनरी मीनिंग से ही जाएंगे। Dictionary meaning of discuss, discuss का मतलब होता है to talk about something with somebody in order to decide something. तो जनरली आप किसी मैटर को डिस्कस करते हो तब आप अपना पक्ष रखते हो, दूसरे व्यक्ति का भी पक्ष उसमें आता है। इसका मतलब एक आंसर में जब डिस्कस करने के लिए बोला जाए तो इसमें वेराइटी ऑफ पॉइंट्स की आवश्यकता थोड़ी सी नजर आती है, that there must be variety of points from different dimensions और different perspectives. So when you discuss about something, इसमें जब आप आंसर देने की कोशिश करते हो, अगर मैं इसको अभी क्वेश्चन नहीं देख रहा हूं, मैं अभी सिंपली इमेजिन कर रहा हूं कि मैं आंसर कैसे लिखूंगा without looking at the content of the question, तो मैं बहुत सारे डायमेंशंस, बहुत सारे पर्सपेक्टिव्स देने की कोशिश करूंगा इस क्वेश्चन में, क्योंकि उसमें डिस्कस करने के लिए बोला गया है। और जो डिस्कशन होता है उसमें मल्टीपल व्यू पॉइंट्स होते हैं। इतनी बात तय है, क्योंकि मैं अपने साथ डिस्कस करूंगा तो मेरा ही पॉइंट आएगा, लेकिन मैं जब डिस्कस कर रहा हूं तो दो तीन चार लोगों से डिस्कस कर रहा हूं। क्लियर है? तो आर्ग्यूमेंट, काउंटर आर्ग्यूमेंट, या मेरे द्वारा ही मल्टीपल पॉइंट्स, दूसरे व्यक्ति के द्वारा मल्टीपल पॉइंट्स दिए जाएं, ऐसा डिस्कशन का मीनिंग है। अब इसे क्वेश्चन, क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो ओवर कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं। जीएस टू में क्वेश्चन पूछा गया that the doctrine of democratic government, governance makes it necessary that public perception of integrity and commitment of civil servants becomes absolutely positive. Civil servants की public perception, civil servants की public perception in terms of their two attributes, दो attribute के चलते, integrity के चलते और commitment के चलते।
ये पब्लिक परसेप्शन पॉजिटिव होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि डॉक्ट्रिन ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नेंस ये कहता है। अब इसको आपने डिस्कस करना है, because it is discuss, because वो मल्टीपल पर्सपेक्टिव की एक्सपेक्टेशन रखता है, तो इसमें आपके पास फ्रीडम होती है, आप अलग-अलग टाइप के पॉइंट्स लिख सकते हो। आप जरूरी नहीं है कि फिक्स्ड डायमेंशंस में सोचो, नहीं, आपको जो पॉइंट आ रहा है दिमाग में लिखो जरूर, लेकिन ये कोशिश करनी है कि सब हेडिंग्स के अंदर बात हो, ठीक है। So you can divide it very clearly into two sub headings, integrity of civil servant and commitment of civil servant. इससे क्या होगा, ब्रेकडाउन करने से आपके आंसर में थोड़ी सी स्ट्रक्चरिंग हो जाएगी। इंटेग्रिटी का मतलब होता है कि वो व्यक्ति रिश्वत नहीं लेता है, घूस नहीं लेता है, झूठ नहीं बोलता है पब्लिक में और अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर। All these reflect integrity. Now why it is important? Because governance या डेमोक्रेटिक गवर्नेंस के अंदर जो पिलर्स हैं आप उसे याद करोगे, ठीक है। डेमोक्रेटिक गवर्नेंस का मतलब है कि जहां पे लोगों का पार्टिसिपेशन होता है, ट्रांसपेरेंसी होती है, the leaders are accountable to the people, they are answerable to the people, they take feedback from the people, all these things are there. बस इसको आपने इंटेग्रिटी के साथ लिंक करना है। अगर सिविल सर्वेंट ही झूठ बोल रहे होंगे तो कैसे अकाउंटेबिलिटी मेंटेन होगी? अगर सिविल सर्वेंट कंसील कर रहे होंगे अपनी इंफॉर्मेशन तो कैसे अकाउंटेबिलिटी मेंटेन होगी? अगर सिविल सर्वेंट पैसा ले रहा है, करप्शन कर रहा है, तो कैसे अकाउंटेबिलिटी मेंटेन होगी? एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली परसेप्शन जरूरी इसलिए है क्योंकि ट्रस्ट कैसे बिल्ड होगा स्टेट के ऊपर, how the trust will be built. So ये डिस्कशन का मतलब है कि इसमें नेगेटिव, पॉजिटिव, फॉर, अगेंस्ट कुछ करने की जरूरत नहीं, फ्री फ्लोइंग आंसर लिखना है, स्पेशली because ये दस मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है। तो डिस्कशन का मतलब सिंपली उसका जो आपके मन में मल्टीपल पॉइंट्स आते हैं उनको सब हेडिंग के साथ लिख देना। दूसरा वर्ड जो यूज होता है वो होता है इवैल्यूएट करना। इवैल्यूएट करने का मतलब है कि आप किसी particular object, aspect, rule, regulation, body, इसको असेस करते हो, इवैल्यूएट करते हो। Assessment is also almost the same, assessment और इवैल्यूएशन is लगभग लगभग सेम, ठीक है। तो आप इसके प्रोज देखते हो, इसके क्या बेनिफिट हो सकते हैं, इसके क्या नुकसान हो सकते हैं, तो दोनों पक्ष आपने देखने ही, इवैल्यूएट का मतलब ये। And secondly you have to come to a conclusion, है ना। इवैल्यूएशन में आप एंड में ये बताते भी हो ना कि इसको ठीक करना है या इसको हटा देना है या इसको कंटिन्यू जैसे चलता आ रहा है चलने देना चाहिए without any change. So evaluation also includes forming an opinion after giving pros and cons.
ठीक है, तो जैसे इस क्वेश्चन में 2024 के क्वेश्चन में आपसे पूछा गया ई गवर्नेंस के कॉन्टेक्स्ट में आपने इवैल्यूएट करना है the role of interactive service model. Interactive service model के अंदर आप सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हो अटेंडेंस लगाने के लिए सरकारी एम्प्लॉइज की, ये नहीं होता ई गवर्नेंस। या सैलरी ऑनलाइन डिसबर्स करते हो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज की, या ऑनलाइन कंप्लेंट चली जाती है, आपने एक वेबसाइट बना ली जिसमें ऑनलाइन कंप्लेंट चली जाती है, मात्र इतना जरूरी नहीं है। आपको you have to go two three steps further, you have to make the services more interactive to the people, you have to make it more responsive to the people. इसका मतलब आपको ढेर सारी applications, software applications, chatbots, feedback और उसके ऊपर कितना काम हुआ है, डैशबोर्ड्स जो एक्टिवली ऑपरेट होते हैं, इन डिजिटल लिटरेसी फैलाना, ये सब इंटरैक्टिव सर्विस मॉडल का हिस्सा है। तो आपने इवैल्यूएट करना है, इवैल्यूएट में आपने दोनों तरफ के पॉइंट देने होंगे, इंटरैक्टिव सर्विस मॉडल के लेके आने के क्या फायदे हैं और क्या चैलेंजेस हो सकते हैं। ठीक है, इंटरैक्टिव सर्विस मॉडल के अलावा आपको क्या करना चाहिए। सो दिस इज समथिंग, अभी मैं आंसर्स नहीं डिस्कस करूंगा, मेरा पर्पस है आपके थॉट प्रोसेस को डायरेक्टिव वर्ड कैसे इंफ्लुएंस करेगा उसको देखना। तो इवैल्यूएट का मतलब कि दोनों पक्ष की बात लिखना, लिखना है आपने आंसर में, and finally you have to comment.
तो दोस्तों इस तरीके से हम ब्रेक डाउन करते हैं हर पर्टिकुलर क्वेश्चन को। अपने मेंस मेंटोरशिप बैच 2025 के लिए जो लास्ट बैच है उसकी शुरुआत हो चुकी है। इनफैक्ट 2 दिसंबर से उसमें answer writing स्टार्ट होने वाली है। इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में 48 डेज तक फोकस्ड तरीके से आपको दो सवाल दिए जाएंगे डेली बेसिस पे, जिसके आप आंसर लिख के सबमिट करेंगे। उसका इवैल्यूएशन करने वाला हूं मैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आपकी प्रोग्रेस को मॉनिटर करने के लिए आपके साथ live sessions, Zoom sessions conduct करूंगा और इसके अलावा सभी क्वेश्चंस के आंसर्स को डिस्कस करने के लिए वीकली सेशंस कंडक्ट करूंगा। अपार्ट फ्रॉम दैट आप ये देखिए कि उस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर मैं हर एक सब्जेक्ट को कैसे टैकल करना है, स्पेसिफिकली क्या प्रोज एंड कॉन्स हो सकते हैं ज़्यादा टाइम स्पेंड करने के एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे, क्या की सोर्सेज हो सकते हैं जिनसे आप अपने नोट्स को एनरिच कर सकते हो। Apart from that some value addition classes will also be held. और क्योंकि इस पर्टिकुलर बैच में मैं सभी स्टूडेंट्स को वन ऑन वन अटेंशन देना चाहता हूं, इसलिए इसमें लिमिटेड इंटेक रखने की कोशिश है। इफ यू आर इंटरेस्टेड आप एनरोल कर सकते हैं। रही बात Mains A Day की, तो चिंता ना करें, Mains A Day will be continuing. जैसा कि आपने मुझे कमेंट्स में लास्ट बताया कि आप चाहते हैं कि मैं एथिक्स या जी एस थ्री के सिक्योरिटी या डिजास्टर के कुछ questions करवाऊं, तो depending upon the remaining comments जो आते हैं मेरे आज की वीडियो पे, मैं उस पर्टिकुलर टॉपिक को उठाऊंगा। सो, कल का जो वीडियो था और आज का जो वीडियो है उसमें जिस सब्जेक्ट को सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे, नेक्स्ट वीडियो में उस सब्जेक्ट के questions शुरू हो जाएंगे Mains A Day के अंदर। धन्यवाद।